आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो ऐसे स्टॉक्स के नाम बताने वाला हूँ जिनका प्राइस अभी सौर पैसे भी नीचे ट्रेड कर रहा है और इन कमपनीज के प्राइस आगे चलकर फ्यूचर में आपको अच्छे रिटन प्रोवाइड करके दे सकते हैं और आपके पैसो को कई गुना कर सकते हैं और यह जो दो स्टॉक्स के नाम में आप लोगों को आज बताने वाला हूँ यह दोनों कमपनीज FMCG केटेगरी में आती हैं जिन लोगों को नहीं पता है कि FMCG केटेगरी क्या होती है तो उन लोगों को मैं बता देता हूँ FMCG केटेगरी में वो कमपनीज आती हैं जो की normal daily use goods बेशती हैं जैसे की rice, wheat, pulses, oil बगेरा बगेरा और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ FMCG कमपनीज के prices, emergency situations जैसे की COVID जैसे timing में भी ज्यादा effect नहीं होते हैं क्योंकि FMCG कमपनी के जो product होते हैं वो daily use products होते हैं जो की लोगों के दुआरा हमेशा खरीदे जाते हैं और हमेशा इस्तिमाल किये जाते हैं तो इन सब stocks के prices इतने जादा fluctuate और इतने जादा effect नहीं होते हैं इसलिए इन company में मुझे काफी जादा potential नजर आ रहा है तो जल से जल इस video को शुरू करते हैं और उन दोनों stocks के नाम जान लेते हैं और मैं आप लोगों को ये भी बताऊँगा कि आप लोगों को इन stocks में क्यों invest करना चाहिए दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो पहली company है उसका नाम है L.T. Foods Limited दोस्तों यह company 1980 में establish की गई थी और यह company rice और जैसे की और ज्याद़ प्रोड़क्ट जैसे कि आप आप देख सकते हैं manufacture भी करती है बास्मती rice manufacture भी करती है और sell भी करती है और यह domestic market मतलब कि इंडिया में ही नहीं overseas market में भी अपने product sell करती है इस company की जो market cap है वो लगबग 2098 करोड के करीब की है जो की काफी ज्यादा कम है और इस company के जो current price है वो 65.6 के करीब trade कर रहा है अभी और इस company के जो stock PE ratio है वो लगबग 7.72 के करीब है बात करें इस company की book value की वो लगबग 58.9 के करीब की है और जैसे कि आप देख सकते हैं कि book value और current price में काफी ज्यादा अंतर नजर नहीं आ रहा है इसका मतलब यह है कि इस company के जो current price है वो अच्छी level पर trade कर रहा है और इसमें अभी काफी ज्यादा potential बाकी है हो सकता है कि आगे चलकर future में इस company का stock split भी हो जाए बात करें इस company के ROCE की मतलब की return on capital employed की वो लगबग 14.8% के करीब है जो की काफी ज्यादा अच्छा है बात करे return on earnings की वो लगब 16.9% की जो की काफी ज्यादा बहतरीन है दोस्तो यही नहीं अब हम बात करते हैं इस company के कुछ pros और cons के बारे में जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस company नहीं अपना जो debt है अपना जो loan वगएरा है वो घटाया है इस company के जो stock है वो ज्यादा price से उप 0.11 times अपनी book value से उपर trade कर रहा है जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है और इस company ने पिछले 5 सालों में 30.56% की CAGR से growth दिखाई है जो की काफी ज्यादा बहतरीन है और बात करें कुछ cons की जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछले 5 सालों में इस company के जो sales है वो इत 9.47% ही रही है बात करें इस company के return on equity के बारे में तो लास्ट तीन सालों में इस company के return on equity था वो 13.77% था और बात करें इस company ने जो company है अपनी interest जो cost हो सकता है capitalize कर रही हो हो सकता है छुपा रही हो तो इसमें घपराने की कोई बात नहीं है क्योंकि यह company अभी growth इसकी ज्यादा हो सकता है कि आगे चलके और जादा growth इसकी हो जाए तो ऐसी चीज़े आपको देखने को मिल सकती है इन छोटी company में आपको इससे इतनी जादा घपरानी की कोई दरूरत नहीं है दोस्तों बात करें इस company की intrinsic value की तो इस company का भी जो current price है वो intrinsic value से नीचे trade कर रहा है जो की काफी entry लेना सही रहेगा इस stock में या नहीं तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं टिकल टेप का कहना है कि यह company अभी overbought zone में नहीं है तो आप अभी इस stock को consider पर सकते हैं और खरीदने का सोच सकते हैं और इस company के ओपर कोई भी red flag नहीं है लेकिन एक बात जरूर है कि इस यह profit होता है वो company में business में दुबारा reinvest करना पसंद करती है ताकि इन companies की growth हो सके तो आपको इससे भी घपडानी की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों आप बात कर लेते हैं सबसे important चीज़ के बारे में जो कि है इस company का revenues और profit जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 2018 में इस company का revenue था वो लगबग 3.65,000 करोड के करीब था और 2019 में वो बढ़ करके हो गया था 3.91,000 करोड के करीब और 2020 में थोड़ा सा और बड़ा जो की 4,000 करोड के करीब हो गया था और 2021 में भी थोड़ी सी minor सी growth दिखी है revenues में जो की है 4.69,000 करोड की तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस company के profits भी काफी ज़्यादा अच्छे हैं ये company अभी इतनी ज़्यादा overbought zone में नहीं है और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस company का जो share price अभी intrinsic value से नीचे trade कर रहा है तो आप लोग इस company में entry लेने का सो सकते हैं और इस stock को consider कर सकते हैं दोस्तों आप बात करते हैं दूसर प्रोडक्ट्स manufacture करती है और sell भी करती है और इस company की जो presence है सिर्फ domestic markets जैसे की इंडिया में ही नहीं बल्कि overseas market में भी काफी ज्यादा अच्छी और strong मानी जाती है दोस्तों बात करें इस company के market cap के बारे में तो वो है सिर्फ और सिर्फ 1271 करोड के करीब का और जो की काफी दा अच्छा है क्योंकि अगर ये company future में चलकर mid cap company भी बन जाती है तो आपके पैसों को कई गुना करके दे सकती है बात करें इस company के current price के बारे में तो वो है सिर्फ औ पर जा चुका है इसका मतलब ये है कि आप इस company में अभी stock split expect कर सकते है future में हो सकता है कि आपके stock एक के बजाए दो हो जाए हो सकता है दो के बजाए 10 भी हो सकते हैं जैसा company के board of directors decide करते हैं बात करें इस company के stock PE के बारे में तो वो है सिर्फ 10.4 का और ROCE मतलब की return on capital employed के बारे green है और last but not the least बात करें इस company के ROE मतलब की return on earnings के बारे में तो वो है 17.2% के करीब का जो की काफी ज्यादा अच्छा है दोस्तों बात करें इस company के pros और cons के बारे में जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस company ने पिछले कुछ महीनों में अपना जो debt है वो काफी ज्यादा घटाया है और काफी ज्यादा कम किया है बात करें इस company के ROE मतलब की return on earnings के बारे में तो इस company के return on earnings से वो पिछले तीन सालों में 18.32% से बड़े हैं जो की काफी ज्यादा अच्छी बात है बात करें इस company के dividend payout के बारे में तो यह company अपने shareholders को काफी ज्यादा अच्छा dividend payout दे रही है लगब 23.72% का payout अपने shareholders को provide कर रही है बात करें कॉंस के बारे में तो इस company के जो कॉंस से एकदम zero है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो की काफी ज्यादा अच्छी बारे में तो इस company की intrinsic value के बारे में तो इस company के जो current price है वो intrinsic value से नीचे trade कर रहा है जो क काफी ज्यादा अच्छी बात है जो कि एक plus point है और बात करें इस company के return के बारे में तो इस company ने पिछले कुछ सालों में FD से काफी ज्यादा अच्छे और बढ़िया return प्रोवाइट करें FD के comparison में और यह company अपने shareholders को काफी ज्यादा अच्छा dividend भी pay करती है प्रोवाइट कर पर कोई red flag भी नहीं है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे plus point आपको यहाँ पर देखने को मिले हैं दोस्तों अब बात करते हैं सबसे important चीज़ के बारे में जो कि है इस company के profits और revenues जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 2018 में इस company का revenue सिर्फ और सिर्फ 1.45,000 करोड रुपीज के करीब कर था जो कि 2019 में थोड़ा सा गिरा था और 1.12,000 करोड रुपीज के करीब हो गया था और दुबारा से फिर 2020 में इस company ने अपने revenues को increase किया और 1.34,000 करोड के करीब हो गया था और बात करें 2021 के बारे में जो कि सबसे ज़्यादा अच्छा रहा है इस company का और इस company के revenues और profits भी सबसे ज़्यादा बढ़े हैं इसमें जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 1.85,000 करोड इस company के revenues थे 2021 में और आगे चलकर बढ़ते ही जा रहे हैं जो कि काफी ज़्यादा अच्छी चीज है दोस्तों बात करें इस company में entry लेने के बारे में तो आप इस company में अभी entry ले सकते हैं और इस stock खरीदने का सो सकते हैं और अपने portfolio में add कर सकते हैं क्योंकि हो सकता है आने व तो दोस्तों ये थे दोनों stocks के नाम और अगर आपको ये दोनों stocks अच्छे लगे हो तो comment करके जरूर बताईएगा और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि हमारा चैनल एक अच्छे लेवल पर पहुंच चुका है लगबग हमारे 7000 से भी जादा सब्सक्राइबर्स हम gift as a price उसको दूँगा तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा ताके आप giveaway और आने वाली वीडियो से related अपडेट रहे हमेशा तो मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद